अलेकुम स्टुनेंट्स आज हम चैप्टर नंबर फाइव का जो हम टापिक स्टार्ट पिछे किया हुआ था लिकवर्ड स्टेट और गैसे स्टेट तो लिकवर्ड स्टेट का जो बाकी रहा गया था हमने वैपर प्रेशर पड़ा था प्रेशर का इफेक्ट पड़ा था जो वैपर प्रेशर होता है किसी भी लिकवर्ड का चेंज होता है विद दा चेंज अफ टमप्रेशर जब हम टमप्रेशर को चेंज करेंगे तो वैपर प्रेशर भी चेंज होगा इन दोनों का रिलेशन जो है वैपर प्रेशर और टमप्रेशर का दोनों का रिलेशन डारे है जब temperature को हम increase करेंगे तो वैपर प्रेशर भी increase होगा अगर हम temperature को decrease करेंगे तो वैपर प्रेशर भी decrease करेंगा ठीक है मुख्लिफ लिकवर्ड जो है हर एक जो है अपना वैपर प्रेशर होता है और अपना एक definite boiling point होता है ठीक है तो वैपर प्रेशर जो है किसी भी लिकवर्ड का हर जो है कितना होता है सेवन सिक्स्टी मिलीमीटर मरक्री एड डिफरेंट टमप्रेचर एड सी लेवल यानि कि सी लेवल पे जो है सब का वैपर प्रेशर सेम होता है देट इस सेवन सिक्स्टी मिलीमीटर मरक्री बैरमीटर क्या है बैरमीटर इस दिवाइस एक डिवाइस है जो के टमप्रेचरा स्वरेपर प्रेशर को मियर करने के लिए यूज होता है इसके अंदर एक वन मिटर लॉंग जो है एक ट्यूब होती है वैसल के अंदर जो कि फिल्ड होती है विद मर्करी मर्करी जो है फिल्ड होती है और वो इन्वर्टिड होती है वैसल के अंदर ठीक है तो यह जो है किस के लिए यूज होती है कि हम क्या मेर कार सकें वैपर प्रेशर और सी लेवल पर मैंने आपको बताया है कि वैपर प्रेश सभबриз Ты ॅ यांति 6 सेंटी मीत्र ठीड है अब हम देखते हैं कि जो वन एक्मासफ्यर प्रेशर है वो किसकी एकोल होता है वल्ट एट्मासफ्यर अप्रा सेमें मिलमीर्टरन मरकृ किर Changing की एकोल होता है विकास वन नीमेटरन मरकृ इस इक्वल टू 1 टार तो इस वज़े से जो 760 मिलीमिटर मरक्री जो है किसके इक्वल होगा 760 टार ठीक है effect of temperature आपको समझा गिए कि इन दोनों का क्या है वैपर प्रेशर और टंप्रेशर का जो relation है वो क्या है direct relation है जब हम temperature को increase करेंगे तो वैपर प्रेशर भी increase करेगा और जब हम temperature को decrease करेगे तो वैपर प्रेशर भी decrease करेगा ठीक है भर अमीटर का डिवाइस है कि इसको हम मे현 करते हैं वैपर परैस्टर को मेच करने के लिए हम आरममीटर का डिवाइस उसके अंदर जो है एक ट्यूब होती है वैसल के इंदर जो के फिल्ल्ड होती है, Will Mercury Fluid ठीक है तो वैपर प्रेशर जो डिफरेंट जो लिक्वर्ट ने उनका बैरोमिटर के मदद से मज़र करते हैं इनकी अगर हम वैपर प्रेशर देखें वाटर का वो कितना है 24 टार है अलकोहल का 65 टार्ट ये एक्जाम्पल्स है और ये हमने किसके थ्रू वैलियोज मज़र की है अगे आता है boiling point तो boiling point क्या है स्टार पर हमने पड़ा है liquid state में effect of temperature on वैपर प्रेशर तो और अगे आता है हमारे पास boiling point तो boiling कि यह किसकी प्रैपरटी है लिक्वर्टेटी की ऐसी ठीड the interest तंप्रेट्चर की यह किस पे देखा है लिकुर्ट爾 पेगा है उसकी वیपर प्रैश्ड पर रेखा है छिए पूए तो हमारे पास मेन जो टापिक था वो क्या था दाद की ओप्र आप करेंगे केकि आइस कि अधिक है तो जब लिक्वर्ड हीट किया जाता है तो उसका जो टमप्रेचर है वो एंक्रीस होता है तो जब ऐनकूप्रेचर इंक्रीस होगा तो आपको पता है मलो्र्च होते हैं वो म düşर किया करना करना शूरू हो जाते है जितने इनर्जी स्ट्रीट में उसकी शर्फेस से इसकेप च्रूआइंग टीक है जब हम पॉर्टीकल टेखते हैं कि एवेर्ज अनरजी जो का इंतीकन जीfilm करती है तो एभुर्त मालखूल जो है एवर्ज इनर्जी आंठी वाले मालखूल वह इस्केप का जेंगे ठिक है और तो चिस्केप में जो है मालखूल स्केपिंग करना with the increase of temperature आपको पता है temperature और vapor pressure का जो relation है वो क्या है direct relation है ठीक है अब boiling point पर क्या होता है कि जो vapor pressure है liquid का वो atmospheric pressure के equal हो जाता है ठीक है जो boiling point है at boiling point जो vapor pressure है आप liquid becomes equal to इसके एकोल होगा atmospheric pressure के boiling point के पर जो liquid का vapor pressure है atmospheric pressure की equal होजेगा इस वाज़ा से जो boiling point है liquid का वो जो surface है liquid के उपर उसके उपर जो pressure होगा उसपे depend करेगी ठीक है यहने के जो boiling point की property है किसपे depend करती है vapor pressure जो होता है liquid का surface के उपर यहने के जब molecules escape का रहे होते हैं उनका जो vapor pressure होगा boiling point उस vapor pressure पे depend करता है ठीक है तो ऐसा temperature जिसके पर vapor pressure liquid का external pressure के equal हो जाता है उसे हम क्या कहते है boiling point of liquid ठीक है यह जो उसकी proper definition है boiling point की क्या है कि ऐसा temperature जिसके उपर जो liquid का इसके पर vapor pressure liquid का किसके equal हो जाता है external pressure ठीक है उसे हम क्या नाम देंगे boiling point experimentally हम देखते हैं कि जो boiling point है किसी भी liquid का वो increase करता है जब pressure को हम increase करते हैं और जब यह lower होता है अगर हम external pressure को क्या करेंगे decrease करेंगे यानि कि दोनों का यहां पर relation क्या है direct relation है कि जब किसी liquid का vapor pressure increase होता है तो वो external pressure भी क्या होता है इसका decrease होता है दोनों का direct relation है दोनों ही increase करते हैं जब होते हों दोनों ही decrease होते हैं ठीक है next हमारे बास अगर हम देखते हैं कि जो boiling point है उसकी किस तरह की property है क्या वो चेंज हो सकती है तो यहां से आपको पता चल ला है कि जब वैपर प्रेशर इंक्रीज होता है या डिक्रीज करता है तो external pressure भी डिक्रीज या इंक्रीज होता है जिसके विज़ा से boiling point भी चेंज हो सकता है ठीक है तो यह क्या एक वैरियेबल प्रापर्टी है जब हम boiling point किसी लिक्वर्ट का compare करेंगे किसी दूसरे के साथ तो कौन से points हैं कौन से assumptions हैं जो हमने अपने माइंड में रखनी है तो first क्या कि इंटर molecular forces होती है जैसे के hydrogen bonding है डाइपल डाइपल मुमेंट है डाइपल इंडियूस डाइपल एट्सेटरा जो भी है वंडर्वाज बगारा यह जो forces है लिक्वर्ट के मालक्यूस के अंदर पाई जाती है जितनी यह forces ज्यादा होंगी उतना ही यह boiling point ज्यादा होगा यानिके greater the intermolecular forces जितनी भी forces of attractions है जितनी greater होंगी वालक्यूस के दर्मियान उतना ही जो boiling point है वो ज्यादा होगा greater the boiling point BP is boiling point जो forces है कौन कौन सी hydrogen bonding है डाइपल डाइपल फोर्सिज डाइपल इंड्यूस फोर्सिज वांडर वाल्वाज इसेट्रा हाइड्रोजन बगार एगे जो forces जितनी भी है attraction forces है तो यह molecules के दर्मियान जितनी ज्यादा होगी उतना ही boiling point ज्यादा होगा यानि कि अगर इतनी strong अगर होती है तो उसको ज्यादा temperature देना पड़ता है ताके वह boil कर सके उतना ज्यादा temperature देना पड़ता है कि वह forces है attraction की उनके अपर overcome किया जा सके देन जो है वह liquid क्या होगा उसके molecules separate होंगे scaping की tendency उनकी जो है बढ़ेगी अगर तो यह molecules की जो forces attractive forces कम होती है देन boiling point भी क्या होगा कम होगा second one है कि जो molecular mass है liquid का ठीक है तो पहले था intermolecular forces second हमारे पास कौन से आगी है molecular mass of liquid जितना molecular mass greater होगा उतना ही greater the boiling point उतना ही boiling point भी ज्यादा होगा क्यों कोई भी अगर ज्यादा molecular mass वाला molecule है तो उसको ज्यादा temperature देंगे ज्यादा उसका temperature high होगा देन वह boil करेगा अगर small amount होती है तो उसको small temperature देने से ही वह boil हो सकता है तो ऐसा liquid ऐसा molecule जिसका जो है molecular mass ज्यादा है उतना ही उसे ज्यादा temperature देना पड़ेगा ताके वह क्या हो वाइल कर सके यानके दोनों का क्या है डारेक्ट relation है intermricular forces का और boiling point का direct relation है molecular masses का और boiling point का भी क्या है डारेक्ट relation है ऐसा temperature जिसके उपर vapor pressure वन एटमास्फेर के एक्वल हो जाता है उसे हम नार्मल boiling point का नाम देते हैं तो कुछ लिक्वर्स का बाइलिंग पॉइंट है जैसे मैंने पीछे बताया कि एथनौल का वाटर का इन सब का बाइलिंग पॉइंट था 178.5 35 डाइधाय लिथर का क्लोरोफाम का 61 एसीटोन का 56 ठीक है इनके बाइलिंग पॉइंट से डिग्री सेंटिग्रेड में कैलवन आपको पता एक डिफ्रेंट टम्बरेटर स्केल है तो यह डिफ्रेंट इसकी वैलियूज होंगी ठीक है नेक्स हमारे बात आता है फ्रीजिंग पॉइंट तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या चीज़ है वाइलिंग पॉइंट क्या है हो आपको समझ आई है कि ऐसा टम्बरेचर है जिसके अबड़ किसी भी लिकवाट का जो वैपर प्रैशर है उसके एक्टरन नल प्रैशर के इकुल हो जाता है ठीक है तो नेक्स हमारे पास जो प्रापट्य आते हैं लिकवाट कि हो डेजिंग पॉइंटंड क्या चीज़ है कि सुदी उसमेन मनजमें होने का नाम है freezing freezing point जब temperature किसी भी liquid का decrease होगा तब कोई चीज freeze होगी ठीक है तो vapor pressure किसी भी liquid का decrease करता है विदा lowering of temperature जैसे कि मैंने बताया है कि दोनों का vapor pressure का temperature का direct relation है अगर temperature decrease करता है तो vapor pressure भी decrease करेगा तो इसी तरह किसी भी liquid का जब हम vapor pressure decrease करते हैं तो temperature low होता है तो freezing point is that temperature at which the solid and liquids phases of same substances coexist तो ice आपने देखिए तो ice दोनों form में exist करती है coexistence होते हैं मतलब एक एक टाइम में वो liquid भी हो सकती है और देन साथ ही वो solid form में भी होती है ठीक है at the freezing point the solid and liquid phases have the same vapor pressure freezing point पे जो liquid और solid दोनों का वेपर प्रेशर भी सेम होता है ठीक है तो एक बीमारी है ठीक है जो वोलटाइल लिकवर्ट हैं जैसे के फ्रियांज ठीक है यह क्या करते हैं जो के आपको पता है प्रेशन क्या करती है cooling case करती है जिसके वज़ए से जो कोईल्स है फ्रिज्च के अंदर वो क्या करती है cooling कास करती है ठीक है आप देखें वेपर को हम vitalis के अंदर जह फ्रिज के बाहर होते है उनमें को हम क्या कर दें पॉप Cabinet आ Myself जो है तो डिवाइस जो के heat pumping के दुरान इसमाल होती है वो fridge के outside होती है उसकी बाहर होती है So you may have noticed that coils on the outside of the fridge are warm तो यह आपको पता है कि coils जो हैं बाहर वो क्यों warm अप होती हैं क्योंकि जब vapors दुबारा compressed होके liquid form में आते हैं तो heat देते हैं ठीक है तो जिसकी वज़ा से यह coils क्या होती है वाम होती है अगर diffusion तो start में हमने diffusion का process पर रहा था क्या होता है ठीक है कि जो molecules से वो क्या करते हैं फ्लो करते हैं उनका spontaneous flow होता है from the region of higher concentration to the region of lower concentration जब हम इंक का एक drop रखते हैं being is a liquid gently in a beaker of water जो पानी का बीकर है उसके अंदर हम इंक का एक drop डालते हैं है वो पूरे बिकर में spread हो जेगा और हम इस कलर की spreading देख सकते हैं कि कैसे स्लोली स्लोली इंक है वो उसने वाटर में फैल देगी और एक पूरा homogeneous mixture बना देगी two colorless liquids will also diffuse into each other in the same way but we are not able to see this diffusion with our eyes क्योंकि colorless चीजें जो है अगर liquid diffuse करते हैं तो वो हमें नजर नहीं आएंगे अगर हम different colors एक अगर colorless है और दूसरा colored है जैसे कि ink blue होती है black होती है उसका हम process जो है diffusion का वो देख सकते हैं it means that diffusion is the moment of miscible solute particles from higher concentration to lower concentration in a medium the rate of diffusion becomes faster at high temperature liquids diffuse like gases but the rate of diffusion in liquid is much slower than the rate of than that of gases the reason is that in liquid and molecules are relatively more closely packed than gases as a result the moment of particles into each other becomes more difficult density आगे देखिएंग का आपको मैंने स्टार्ट में बताया था कि इंक के आपको example समझागी होगी कैसे diffusion होती है जब ज़्यदा temperature होगा तो diffusion का process क्या होगा उतना ही तेज होगा तेजी की साथ fragrance मैंने पिछले लेक्टर में आपको fragrance की example बताया थी कि रूम के अदर अगर हमको इस्टेंट हिया perfume का spray करते हैं तो वह slowly slowly पूरे जो air molecules है उनके साथ collide करता है और पूरे रूम में फैल जाता है perfume इसी तरह इंक को अगर हम उसका एक drop beaker के अंदर डालते हैं तो क्या होता है slowly slowly वह पूरे बीकर में uniform एक mixture बांजाता है water और इंक का और यह process हम अपनी आंखों से लेख सकते हैं ठीक है तो density है density किसी भी density किसी भी substance की heaviness को मेर कर सकते है ठीक है तो density का unit में मैंने बताया था कि liquid और जो solids है उनका सेम होता है और gases का different होता है क्यों gases का different होता है क्योंकि gases का अगर हम small amount भी लेंगे तो वह उनका volume क्या होगा वह ज्यादा volume गेरेंगी ठीक है density of substance tells us that heavy one substance is as compared to other nenses of liquid are much higher than those of gases but a little less than those of solid the reason is that intermolecular species in gases are greater than in a liquid state of same substance आपको पता large empty spaces होती है gases के अंदर liquids के अंदर काम होती है और solids के अंदर बिलकुल नहीं होती है हों भी तो बहुत negligible होती है drops of rain fall down due to their greater density than air density is expressed in gram centimeter cube or kg dm cube increase of temperature decreases the density of liquid vice versa however the density of water shows exception behavior the density of water is maximum around 4 degree centigrade but is lower than this value above and better for degrees centigrade ठीक है देंस्टी की water के अगर हमने एक्जांपल लिया तो water जो है उसकी maximum density अच्छिकतिया 4 है और इससे कम जो है वो इसकी best value नहीं है कम है इसकी value 4 degree centigrade पे density जो है इसकी maximum है ठीक है तो density हमने बताया कि किसके intermolecular species किसके अंदर है ग्यास के अंदर क्या है ग्रेटर है देन इन लिक्वर्ट सेट ऑफ सेम सब्सांद जो rain fall down होता है due to their greater density than air तो लिक्वर्ट की क्या है इसमें डैंस्टी गैसे से क्या है ज्यादा है ठीक है आपको density की समझाई होगी diffusion का process हमने देखा था पिछले lecture में देखा था इसमें भी freezing point उसके बाद boiling point हमने देखा नेक्स आता है solid state वह हम next lecture में पढ़ेंगे ठीक है students अलाफीज